जय माँ काली मित्रों, आपका हमारे चैनल माँ काली माँ दुर्गा शक्ति संवाद में स्वागत है। मित्रों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कीजिए जिससे हमारी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। मित्रों, आज का जो विषय है वो विषय बहुत ही महत्वपूर्ण है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि नवरात्र का समय चल रहा है और अब नवरात्र पूर्ण होने वाले हैं, तो ऐसी स्थिति में सभी के मन में ये जिज्ञासा रहती है कि क्या हमारी जो नवरात्र की सेवा पूजा थी या साधना थी, क्या वो स्वीकार हुई है या नहीं हुई है। तो ये अपने भ्रम होते हैं, लेकिन भगवती इसका भी निवारण करती है। भगवती आपको कुछ ऐसी सांकेतिक भाषा देती है जिसके माध्यम से आप खुद पता लगा सकते हैं कि आपकी जो नवरात्र पूजा है, सेवा है, आराधना है, वो स्वीकार हुई है या नहीं हुई है। तो हम आपको इस प्रकार के 18 संकेत बताएंगे। अगर उन संकेतों में से एक भी संकेत आपके साथ होता है तो आप ये मान के चलिए कि भगवती ने आपकी पूजा, सेवा, साधना स्वीकार कर ली है। तो पहले संकेत की अगर हम बात करते हैं, अगर आपको स्वप्न के माध्यम से किसी कन्या के दर्शन होते हैं या फिर आपको भगवती के बिंदी के दर्शन होते हैं, माँ के चरण के दर्शन होते हैं, या फिर आप देखते हैं कि कन्या खेल रही है या कन्या रूप में आपके पास कोई बच्ची आती है, आपको आशीर्वाद देती है, तो इस तरह का अगर आप स्वप्न देखते हैं तो इसका अर्थ है कि आपकी पूजा स्वीकार हो चुकी है। जब आप नवरात्र में सेवा करते हैं तो सेवा के दौरान जब आप कोई भी प्रतिमा स्थापित करते हैं या फोटो को स्थापित करते हैं तो उस समय पर सेवा करते करते आपका ध्यान अचानक से फ़ोटो या मूर्ति के ऊपर ही, विग्रह के ऊपर जाता है और आप देखते हैं कि मूर्ति और विग्रह के जो भाव हैं अचानक से बदलने शुरू हो गए हैं या वो बदल रहे हैं। आपको ऐसा लगता है कि आप भी मुस्कुरा रहे हैं और भगवती भी मुस्कुरा रही है। तो जब भी आपको फ़ोटो या विग्रह में भाव दिखने लगे तो आप ये मान के चलिए कि आपकी पूजा भगवती ने स्वीकार कर ली है। अगर नवरात्र के समय या नवरात्र के तुरंत बाद ब्रह्म मुहूर्त में आपको किसी डमरू की आवाज़ आती है, पायल की आवाज़ आती है या चूड़ी की आवाज़ आती है या किसी प्रकार के भजन आपको सुनाई देते हैं, भगवती के मंत्र अचानक से आपको कानों में आने लगे, तो आप ये मान के चलिए कि भगवती ने आपकी सेवा स्वीकार कर ली है। अगला संकेत, स्वप्न में या ध्यान में भगवती के दर्शन होना, माँ के प्रतीक और माँ के चिन्हों के दर्शन होना। जब आप ध्यान में रहते हैं पूजा करते समय तो अचानक से आपको आंखें दिखाई देती हैं या भगवती की चूड़ियाँ दिखाई देते हैं या फिर महावर वाले पैर दिखाई देते हैं, माँ के पैर दिखते हैं जिसमें भगवती ने छोटे-छोटे नुपुर पहन रखे हैं, या फिर भगवती के किसी अस्त्र शस्त्र के आपको दर्शन होते हैं ध्यान के माध्यम से, तो आप ये मान के चलिए कि भगवती ने आपकी पूजा स्वीकार कर ली है। जब आप भगवती के मंदिरों के दर्शन करते हैं या स्वप्न के माध्यम से करते हैं या ध्यान के माध्यम से करते हैं या फिर भगवती के आप नेत्र देखते हैं, यानी जब आप स्वप्न देखते हैं तो केवल आपको दो नेत्र दिखाई देते हैं या एक त्रिनेत्र जिसको बोला जाता है वो आपको ध्यान में या स्वप्न के माध्यम से दिखाई दे, तो आप ये मान के चलिए कि आपकी पूजा स्वीकार हो चुकी है। अगला संकेत, अगर आप माँ के मंदिर की सीढ़ियों के दर्शन करते हैं, यानी स्वप्न में अगर आपको दिखाई देता है कि आप किसी मंदिर की सीढ़ियों से उतर रहे हैं या सीढ़ियों पर बैठे हुए हैं या सीढ़ियों पर चढ़ रहे हैं, तो आप मान के चलें कि भगवती ने आपकी सेवा स्वीकार कर ली है। अगला संकेत, अगर आपका मन अकारण ही प्रसन्न रहने लगे, जैसे आप नवरात्रि की साधना कर रहे हैं उस दौरान आपको अति प्रसन्नता हो या उसके बाद आपका मन अंदर से प्रसन्न रहने लगे, आपको अनजानी सी खुशी होने लगे, तो आप ये मान के चलिए कि भगवती की कृपा आपको प्राप्त हो चुकी है और जो साधना आपने की थी वो भगवती ने स्वीकार कर ली है। अगला जो लक्षण है वो ये है कि रोम रोम में उत्साह अगर आपको होने लगे, यानी आपकी जो रोंगटे हैं वो खड़े होने लगे या भगवती का नाम लेते ही आपको उत्साह आने लगे, अलग सी एक उमंग सी प्रतीत होने लगे, तो आप ये मान के चलिए कि भगवती ने आपकी जो सेवा साधना है वो स्वीकार कर ली है। अगर आपके घर में गायें आने लगे नवरात्र के दौरान या नवरात्र के तुरंत बाद गायें आपके घर में आने लगे या आपके दरवाजे पे रुक करके रंभाने लगे, तो आप ये मान के चलिए कि भगवती ने आपकी सेवा स्वीकार कर ली है। अगर कभी भी नवरात्र के दौरान या नवरात्रि के कुछ दिन बाद आपसे कोई सुहागन कुछ भी मांगती है, चाहे वो सुहाग का चिन्ह मांगे, श्रृंगार मांगे या धन मांगे या फिर भोजन मांगे, कुछ भी मांगे, आपसे कुछ मांगती है या मांगने आ जाती है अचानक से, चाहे वो आपकी पड़ोस की ही महिला क्यों ना हो या फिर कोई बच्ची कन्या आपसे आकर के कुछ मांगती है, तो आप ये मान के चलिए कि आपकी सेवा पूजा स्वीकार हो चुकी है। जब आप पूजा कर रहे होते हैं और पूजा के दौरान आपकी मूर्ति या विग्रह से अचानक से कोई फूल गिर जाता है, यानी आपने अभी चढ़ाया था और पूजा करते करते आप देखते हैं कि अचानक से वो फूल फोटो से या विग्रह से नीचे गिर पड़ा है, तो ये भी साक्षात संकेत होता है भगवती का कि उन्होंने आपकी पूजा स्वीकार कर ली है और भगवती आपकी साधना से बिल्कुल प्रसन्न हो चुकी हैं।
अगला संकेत जो होता है वो होता है अखंड ज्योत का। जब आप अखंड ज्योत अपने घर में लगाते हैं तो आपने कई बार देखा होगा आपकी जो अखंड ज्योत होती है वो ऊपर की तरफ उठती है और ऊपर की तरफ उठती हुई वो लहराने लगती है। तो जब भी कभी आप ऐसा देखें कि आपकी अखंड ज्योत ऊपर की तरफ उठ रही है या लहरा रही है तो आप ये मान के चलें कि आपकी पूजा और सेवा स्वीकार हो चुकी है। पूजा सेवा के दौरान नवरात्र में आप भगवती को कोई भी फल अर्पण करते हैं या फिर भगवती को पान, सुपारी, इलायची, लौंग आदि अर्पण करते हैं तो उस समय पर कई बार ऐसा होता है कि जैसे ही आप अर्पण करते हैं कुछ देर बाद वो फल लुढ़क जाता है। जैसे आपने सेब रखा है, संतरा रखा है या अमरूद रखा है तो वो अपने स्थान से अचानक से लुढ़क जाता है। तो आपको ऐसा लगता है, या कई बार गिर भी जाता है तो आपको ऐसा लगता है कि ये जो लुढ़का है या गिरा है तो ये अपशगुन हो गया है, जबकि ये अपशगुन नहीं होता, ये भगवती का प्रसाद होता है जो आपकी ओर भगवती आपकी ओर लुढ़काती हैं। तो आपको ये मानना चाहिए, जब ये आप संकेत देखें तो आपको ये मान के चलना चाहिए कि भगवती ने आपकी पूजा और सेवा स्वीकार कर ली है। नवरात्र में हम सभी नारियल स्थापित करते हैं कलश के ऊपर। अगर वो नारियल अचानक से चटक जाता है, कुछ बच्चों का कहना होता है कि माँ हमने नारियल बिठाया था लेकिन वो ना, नारियल रखा रखा अचानक से अपने आप ही चटक गया, तो क्या ये अपशगुन है? ये अपशगुन नहीं, शुभ संकेत होता है भगवती का कि भगवती ने आपकी जो सेवा है वो स्वीकार कर ली है। अगर आप नवरात्र के दौरान किसी जागरण में जाते हैं, किसी कीर्तन में जाते हैं और वहाँ पर आपको कोई भी चुनरी, श्रृंगार या नारियल आदि मिलता है तो आप ये मान के चलिए कि भगवती ने आपकी सेवा स्वीकार कर ली है। अगला और सबसे महत्वपूर्ण संकेत, अगर कम घी में भी आपकी तेल की जोत ज़्यादा समय जले तो आप ये मान के चलिए कि भगवती ने आपकी पूजा स्वीकार कर ली है। तो मित्रों, ये कुछ संकेत ऐसे थे जिनके माध्यम से आप खुद पता लगा सकते हैं कि भगवती ने आपकी पूजा सेवा स्वीकार कर ली है। तो मित्रों, ये थी जानकारी आप सभी के लिए। माँ भगवती से यही प्रार्थना करते हैं कि वो आपके भंडारे भरती रहे, आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करती रहे, आप पे अपना पूर्ण आशीर्वाद बना के रखे। आपसे जल्दी मिलेंगे, तब तक के लिए जय महाकाली, जय महाकाल।